इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम किस तरीके से जो टेक्स्ट है उसको लोअर केस में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो लोअर केस में कन्वर्ट करना बाज़ औक़ात काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं जो टेक्स्ट है उसको एनालाइज करना चाह रहा हूँ और उसमें से कुछ एक्सट्रैक्ट करना चाह रहा हूँ वैल्यूज़ को, मैं चाहता हूँ कि सारी जो जितना भी मेरे पास टेक्स्ट है वो एक स्टैंडर्डाइज्ड फॉर्म में आ जाए। तो हम इसके लिए यहाँ एक टेबल देखते हैं। तो टेबल आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो फर्स्ट कॉलम है वहाँ कस्टमर का फीडबैक है, जो कि हमारे पास डिफरेंट जो उन, उन्होंने लेटर्स हैं, लेटर स्टाइलिंग वो यूज़ की हुई है। फॉर एग्जांपल यहाँ अमेजिंग का वर्ड आपको नज़र आ रहा है जो कि कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है। मैं ये सब चीज़ें जितनी भी हैं इन सबको चाहता हूँ कि ये मेरे पास एक लोअर लेटर्स में आ जाए, ये लोअर केस में आ जाए। तो इसके लिए मैं सेकंड जो है आ, आ, मेरे पास जो कॉलम है वहाँ जाता हूँ, वहाँ से एक सेल को सिलेक्ट करता हूँ और उस पर क्लिक करता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ सेलेक्ट किया सी थ्री को, यहाँ मैं फार्मूला लिखता हूँ। फार्मूला बहुत सिंपल सा है जिसमें is equal to and then आप लिखेंगे L O W E R lower, और उसके बाद आप ब्रैकेट्स को स्टार्ट करेंगे। ब्रैकेट्स को स्टार्ट करने के बाद आप टेक्स्ट को सिलेक्ट करते हैं। तो टेक्स्ट के लिए आप डायरेक्टली भी लिख सकते हैं जो कि हमारे पास बी और थ्री बनता है, या आप यहाँ से कर्सर की मदद से भी चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ कर्सर की मदद से चूज़ करता हूँ स्पेसिफिक सेल जो है, जो कि मेरे पास बी थ्री है, इसको सिलेक्ट किया और उसके बाद मैं ब्रैकेट्स को क्लोज़ कर देता हूँ। क्लोज़ करने के बाद मैं जैसे ही इंटर प्रेस करूँगा आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो अब टेक्स्ट है वो कम्प्लीटली लोअर केस में शो हो रहा है। तो इसी तरीके से अगर मेरे पास बहुत ज़्यादा एंट्रीज़ हैं या थाउजेंड ऑफ एंट्रीज़ हैं, मैं उन सबको पे ये जो फार्मूला है वो अप्लाई कर सकता हूँ। तो उसके लिए मैं जस्ट सिंपली जहाँ मैं फार्मूला अप्लाई कर चुका हूँ उसको सिलेक्ट करता हूँ और उसके बॉटम कॉर्नर पे आता हूँ और यहाँ मेरे पास एक स्क्वायर का सिंबल नज़र आ रहा है, उसको मैं प्रेस करता हूँ लेफ़्ट क्लिक करके माउस से, और देन मैं ड्रैग कर देता हूँ जहाँ तक मैं ये फार्मूला अप्लाई करना चाहता हूँ। तो जैसे ही मैं अप्लाई करूँगा अब आप देख सकते हैं कि मेरे पास जितने भी यहाँ करेक्टर्स शो हो रहे हैं, जितने भी लेटर्स शो हो रहे हैं, वो सब के सब लोअर केस में नज़र आ रहे हैं।